क्या आप लोगों को याद है पिछले साल इन्फिनिक्स वालों ने Infinix GT 10 Pro launch कर दिया था और उसके लिए पब्लिक इतना ज़्यादा क्रेजी थे क्योंकि उसमें अंडर ट्वेंटी थाउजेंड का फ़ोन था वो और उस पर नाइन्टी पीस अनलॉक करवा के देता था वो फ़ोन और वो under twenty thousand best gaming phone भी था। और वैसे ही इस साल भी बस दो दिन पहले इन्फिनिक्स वालों ने अपना Infinix GT 20 pro का ट्रेलर लॉन्च कर दिया अपने यूट्यूब चैनल पे और जिसके लिए इतना ज़्यादा क्रेज मच रहा है क्योंकि ये फ़ोन भी ऐसे कुछ स्पेसिफिकेशन लेके आते हैं इसके अंदर जो लाइक बिल्कुल आपका माइंड ब्लो अप कर देगा। इसका प्राइस रेंज भाई इतना ज़्यादा अभी क्रेज में है ये फ़ोन। तो इस फ़ोन का पूरा स्पेसिफिकेशन मैं आप लोगों को हर एक चीज़ बताने वाला हूँ। इंडिया में कौन से डेट को लॉन्च होने वाला है, क्या चांसेस है इसको आने के, कौन से डेट में आएगा, हर एक चीज़ बताऊंगा एंड इसका पूरा ए टू जेड स्पेसिफिकेशन सारे चीज़ बताऊंगा एंड ये क्या उससे बेटर है एंड कैसा ये फ़ोन, हर एक चीज़। तो वीडियो को पूरा एंडिंग तक देखना, वीडियो पे कोई भी पार्ट मिस मत करना। और वीडियो को स्टार्ट करते ज़्यादा लॉन्ग ना खींच के, उससे पहले भाई चैनल को SCBRIBE कर लो, एक हम फाइव के के बहुत ज़्यादा क्लोज है, फाइव के कंप्लीट करवा दो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और सारे वीडियो के लिए। एंड वीडियो को भी एक लाइक कर देना थोड़े से सपोर्ट के लिए। चलो अभी वीडियो को स्टार्ट कर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं इसके लुक से। तो इसका जो लुक है, इसका जो पिछले वाला वर्जन था वो बहुत ही एक सक्सेसफुल वर्जन था क्योंकि उसका लुक भी बहुत सारे लोगों को पसंद आया, स्पेशली गेमर्स लोग को। तो इस फोन का भी लुक बिल्कुल उसके जैसा सेम ही लगा हुआ है, बस उसको थोड़ा अपडेट कर दिया गया है। इसके बैक साइड पे थोड़ा लाइट सा लगा दिया गया है, नथिंग का कॉपी किया जा रहा है मेरे को ऐसा लगता है। और इस पर तीन कलर पे लॉन्च हो रहा है, लाइट वाइट लगा हुआ है, तो इस पे थोड़ा अपग्रेडेबल लुक लगता है, बहुत ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक सा ये फोन लगता है मेरे को। तो इसका लुक बहुत काफ़ी अच्छा लगा, एज ए गेमर पर्सपेक्टिव देखो तो लुक काफ़ी सही लगा भाई मेरे को। अभी इसका अगर हम लोग डिस्प्ले पे आ जाए, six point six seven eight inch का डिस्प्ले है एंड वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का डिस्प्ले एफपीएस है। पिछले वाला वर्जन का था 120, ये है 144 हर्ट्ज का, काफ़ी स्मूथर साइड जाएगा डिस्प्ले। पीक ब्राइटनेस की बात करें तो 1300 निट्स का पीक ब्राइटनेस से आप लोग को बाहर भी यूज़ करोगे आप लोग को एक ठीक ठाक ब्राइटनेस वाला स्क्रीन डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है। इस पर आप लोगों को जो बैटरी मिलता है फाइव थाउजेंड एम एच का आप लोग को बैटरी मिल जाता है, जो आप लोग को ठीक ठाक गेमिंग करो कुछ भी करो आप लोग को टाइम निकाल के दे देगा, क्योंकि फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी कम नहीं होता। उसके साथ फोर्टी फाइव वाट का चार्जर मिल रहा है। भाई चार्जर ये लोग थोड़ा ज़्यादा दे सकते थे फोर्टी फाइव वाट से, अभी तो भाई नाइन्टी वाट वन ट्वेंटी वाट ऐसा चल रहा है भाई, सेवेंटी एट्टी वाट का दे देते, बट ठीक है यार अभी क्या कर सकते हैं, फोर्टी फाइव वाट। और ये फ़ोन अभी सऊदी अरबिया में लॉन्च हो चुका है। ये फ़ोन मतलब अभी दो दिन पहले सऊदी अरबिया में लॉन्च हो गया ये फ़ोन। अभी उधर के डिटेल्स के हिसाब से मैं आप लोग को प्राइसेस भी बताऊंगा, इंडिया में इसका प्राइस क्या रहने वाला है लगभग। इसका आप लोगों को जो कैमरा मिलने वाला है वन हंड्रेड एट एम बी का बैक कैमरा रहने वाला है, फ्रंट कैमरा थर्टी टू एम बी का। अभी नंबर वाइज तो बहुत ज़्यादा है, but Infinix GT ten Pro की तरह ही नंबर वाइज ज़्यादा है, बट ये लोग कैमरा में इतना कुछ करते नहीं है क्योंकि इन्फिनिक्स वाले लोग बोलते हैं भाई ना ना भाई हमसे कैमरा का एक्सपेक्टेशन मत रखो, हम तो बस परफॉर्मेंस देंगे। तो इनसे कैमरा का एक्सपेक्टेशन ना ही रखो तो अच्छा है। अभी अगर ये लोग कैमरा में कुछ ज़्यादा ही तगड़ा चीज़ ला दिए तो तब देखा जाएगा, बट कैमरा आप लोग एवरेज मान के चलो, ये लोग कैमरा पे इतना ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं। अभी हम लोग मेन चीज़ आते हैं जिसलिए लोग इन्फिनिक्स के इतने ज़्यादा दीवाने हो रहे हैं, जो स्पेसिफिकेशन के लोग, वो है प्रोसेसर वाले, मतलब जिनको गेमिंग करना है एक्चुअली। तो इस पर आप लोगों को जो प्रोसेसर मिलेगा मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200 का प्रोसेसर मिलेगा, जो फोर एन एम चिप है।
भाई 8200 मिल रहा है, मतलब जो पोको X6 लॉन्च हुआ था ना उस पर 8300 वाला चिप था मीडियाटेक का, इस पे 8200 है, इस पे 100 कम है। बट अब इसका उसका प्राइस उस फोन के हिसाब से बहुत अगर कम रख दिया जाए तो भाई मार्केट पे तहलका मच जाएगा। बट ये जो इसका चिपसेट दिया गया है ना, इसका जो इस पे प्रोसेसर दिया गया है, ये भी बहुत ज़्यादा एक पावरफुल प्रोसेसर है, क्योंकि इस प्रोसेसर के साथ लेटेस्ट रैम वर्जन और लेटेस्ट रोम वर्जन यूज किया गया है, तो इस प्रोसेसर को बहुत ज़्यादा तगड़ा बना देता है। इस पर आप लोगों को bgmi का जो सेटिंग मिलेगा स्मूथ प्लस नाइनटी एफपीएस मिलेगा एंड HDR प्लस एक्सट्रीम मिलेगा। इस पे जो 90 एफपीएस होगा पिछले वाले वर्जन की तरह आई होप फ्लक्चुएट नहीं करेगा, आप लोग एक स्टेबल वाला 90 एफपीएस देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसका प्रोसेसर जो है बहुत पावरफुल है। और इस पे गेमिंग के लिए एक और चीज सोच के गेमर्स लोग के लिए एक और स्पेशल फीचर्स दिया गया है, inbuilt display chip for gaming. जो डिस्प्ले चिप एक दिया गया है गेमिंग के लिए, जो आपके गेमिंग को 120 एफपीएस वाला फीलिंग देगा, जो आईक्यू वाले करते हैं। बेसिकली आईक्यू जो Q1 एक चिप लगाता है अपने आईक्यू के फोन पे, जो 120 एफपीएस को रन करवा देता है, 90 एफपीएस गेम हो भले ही, वही चीज इधर भी काम होगा। इधर आपको bgmi पे 120 एफपीएस वाला फीलिंग आएगा फॉर दिस चिप, क्योंकि एक अलग सा चिप लगा हुआ है फॉर गेमिंग। तो ये गेमिंग के लिए तो अच्छा फोन लेने वाला है। अच्छा फोन क्या भाई, फोन लॉन्च ही हो रहा है बस गेमर लोगो टारगेट के, तो गेमिंग के लिए तो रहने वाला है। बाकी इसका अगर ओएस वर्जन की बात करें तो आप लोग को एंड्रॉइड 14 वर्जन देखने को मिलेगा एंड XOS 14 मिलेगा। और एंड्रॉइड 14 तो आप लोगों को अपडेट आएगा एंड्रॉइड 15 16 अभी देखने को मिलेगा, तीन दो तीन साल तक अपडेट आएगा। वो अभी कंफर्म नहीं है कितने साल तक अपडेट देगा, वो मैं आप लोगों को इन फ्यूचर जो वीडियो बनाऊंगा इस फोन के बारे में उसमें बता दूंगा। अभी अगर इस फोन के प्राइस रेंज के बारे में बात करें तो ये फोन सऊदी अरब में लॉन्च हो चुका है ना, उधर का अगर इंडियन करेंसी में इसको कन्वर्ट करें तो उधर का जो प्राइस है उसमें इंडियन करेंसी में होता है 28,000 के आसपास। तो ये फोन आपको इंडिया में अंडर 28,000 के अंदर देखने को मिल सकता है, इससे ऊपर नहीं जाएगा आई होप. बट मेरे को क्या लगता है ये लोग अंडर 25,000 के नीचे लॉन्च करेंगे, क्योंकि 25,000 के नीचे जो बेस बनता है ना, जो ऑडियंस है वो बहुत ज़्यादा इंडिया में। और लास्ट वाला जो इनके फोन लॉन्च किया था Infinix GT 10 Pro, उसका भी प्राइस रेंज कुछ ऐसा ही था। तो अंडर 25,000 में अगर लॉन्च हो जाए तो ये फोन बहुत ज़्यादा धमाल रहने वाला है। और अगर अभी launch date के बारे में बात करें तो कि ये फोन कितने डेट को लॉन्च होगा, तो इधर कोई ऑफिशियली डेट इन लोगों ने बताया नहीं है कि इतने डेट को लॉन्च होगा। बट एक होप किया जा रहा है कि ये सामने वाले आने वाले जो मई मंथ चल रहा है ना अभी, ये मई मंथ के अंदर लॉन्च हो जाएगा। ये होप किया जा रहा है अभी थर्टी डेज के अंदर ये फोन लॉन्च हो जाना चाहिए इंडिया में, क्योंकि इन लोगों ने अपने यूट्यूब चैनल पे भी इस फोन का ट्रेलर अपलोड कर दिया और इंडिया में तो इस फोन का कुछ अलग ही लेवल का क्रेज है, तो ये लोग लेट नहीं करेंगे आई होप इंडिया में लॉन्च करने के लिए इस फोन को। तो भाई यही था ये फोन का पूरा रिव्यू एंड गेमिंग के लिए बहुत तगड़ा फोन होने वाला है। अभी अगर कुछ भी क्वेश्चन है आप लोगों को इस फोन के बारे में COMMENT में जरूर पूछना, मैं आप लोगों को सारा आंसर दे दूंगा। एंड भाई डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टा का लिंक दो है, इंस्टा पे जाके फॉलो कर लो, उधर आपको बहुत सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। एंड भाई वीडियो को एक लाइक कर देना, थोड़े से सपोर्ट दिखाने के लिए अभी थोड़े सपोर्ट की जरूरत है। एंड चैनल को SUBSCRIBE कर दो, ऐसी और वीडियो के लिए SUBSCRIBE करके जाना मत भूलना। तो चलो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय गाइस।